दिस इस मानी शर्मा आर्टन क्राफ्ट चैनल और आज की वीडियो में हम बनाने वाले हैं फ्रूट बास्केट बहुत यूस्फुल वीडियो है वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा यहाँ पर हमने एक शीट ली है जिस पर हम पहले मार्चिन लाइन ड्रौ करेंगे स्केल की हल्प से तो यहाँ पर हम पहले ड्रौ करने वाले हैं एक सेंटर लाइन जो 6.5 सेंटीमीटर की है इस लाइन के टॉप पार्ट पर हमें 10 सेंटीमीटर की लाइन ड्रौ करनी है 55 सेंटीमीटर बोद साइड और इसी जो सेंटर लाइन है लास वाले पॉइंट पर 5 सेंटीम पर मार्क करना है और इस मार्क पर हमें 8 cm की लाइन को ड्रॉ करना है फोर फोर बोच साइड देखे सारी मार्जिन लाइन्स ड्रॉ हो गई हैं अब हमें देने हैं तो यहां पर हम तोनों साइड से पहले कर्व देते हुए लाइन्स को मिला रहे हैं सिर्फ हमें शेप देनी हैं इन लाइन्स को मिलाते हुए और जो नीची बॉटम वारा पार्ट है उसको हलका सा कर्व लाइन में कनवर्ट कर देंगे बिलकुर सीधी लाइन हमें नहीं बनानी उपर वाले पार्ट पर हमें इस की तरह एक शेप देनी है यहां पर जैसे बड़ा सा एस बनाते हैं उपर पार्ट से नीचे वाली जो हमारे बास्केट का पॉइंट है वहां तक और जो स्पेस आया है उसको हम उपर तक कवर कर लेंगे उपर वाले पार्ट पर बनाएंगे हैंडल यहां पर एक हैंडल ड् स्टूरेंट्स के लिए फूट बास्केट बहुत जादा एक्जम में आती है बोर एक्जम में भी आती है तो इसको आप स्किप नहीं कीचेगा जरूर देखेगा पूरी वीडियो जितनी मार्जिन लाइन है उनको हम एरेस कर लेते हैं और अब हमें पहले शेप दिनी है तो बॉर्डर है एक तरह से वो निकल कर आ जाएगा बास्केट का अब क्योंकि बास्केट हमें अच्छी नहीं लगेगी तो इसको थोड़ा सहम डिजाइन बना लेते हैं बहुत ज्यादा हैवी हमें नहीं बनाना है डिजाइन बास्केट का तो यहां पर हम बहुत हलका सा बना सकते हैं पर बहुत जादा हैवी डिजाइन नहीं बनाएगा क्योंकि बेसिकली जो हमारी बास्केट है वो सुन्दर लगनी चाहिए पर हमारे फ्रूट्स भी उतने ही इंपॉर्टिंट है तो दोनों हमें लेकर चलना होता है अब रह करते हैं फ्रूट्स तो सबसे पह है उसके अकॉर्डिंग पूरा बरा बरा हमारा बास्केट लगेगा अगर हम और जादा फ्रूट्स इसमें लगाएंगे तो ओवरलाप होंगे वो उतने अच्छे नहीं लगेंगे तो हमें जितने जरूरत है उतने ही फ्रूट्स ड्रौ करने हैं और यह ध्यान रखिएगा कि पीछे आगे होने चाहिए पूरा फ्रूट्स कोई नहीं दिखेगा क्योंकि बास्कीट के अंदर है फ्रूट्स तो हमारे पूरे वो नहीं दिखाई देंगे एक दूसरे को ओवरलाप करते हुए फ्रूट्स पनाने है हैं हैंड ये को भी इस तरह से जैसे हमने नीचे कर्व किया था उससी तरह से कर्व करते हुए कम्पीड कर लेंगे तो यह हमारा हैंड रेजायन भी हो गया अब स्टार्ट करते हैं शेडिंग अगर आप चाहें तो विदाउंट कॉमकिन्ट हैं बिरस्ट फते होराएं टूरहने देडियाउन्ट मुझे उससे रुका यह अच्छा रहता है तो यहाँ पर देखिए साइट से जहाँ हमें डेप दिखानी है वहाँ डाक शेडिंग करिए और दूसरी साइट शेडिंग नहीं करनी है जब हम cotton से mixing करते हैं तो one side dark रहती है और उसको spread करते हैं जहां हमने shading नहीं की वो automatically right रहती है इसी वज़ा से हमने इसको बेन छोड़ाता देखिए हमारी depth आ गई है जहां dark दिखाना है वहां dark और चहां light है वहां light अब इसको complete करने के लिए थोड़ा सामे outlining करनी होती है तो यहां पर हम dark shading के साथ outlining करते हुए अपने fruits को complete कर रहे हैं जब तक आप यह वाला part complete करते हैं मैं अपने सभी viewers से एक request करना चाहती हूँ कि अकर आप मेरे चैनल पर नए है या आपने आभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है आप regular videos वाच कर रहे हैं तो प्लीज मेरी YouTube family को increase करिए और सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर इससे क्या होगा कि मेरी सभी video के notification आपको सबसे पहले मिल जाएंगे और memory translated, surahi, jug, plate में फल, fruit basket, book drawing, bucket और mug, कोई भी video अगर आप मेरे दीखना चाहते हैं तो कुछ videos के link में उपर i button में share कर रहे हूँ आप आहां से चेक करिएगा और video के end screen पर भी video के link शेयर करूंगी तो आ आप चैनल की playlist में जाके चेक कीजिएगा वहाँ आपको composition, painting, landscape, पालेखन, drawing, memory, drawing, decoration, craft, ideas, सब भी तरह की videos में लेंगी तो आप एक बाद प्ले लिस्ट ज़रूर चेक कीजिएगा और link आपको description में मिल जाएगा तो देखिए हमने handle complete कर लिया जो हमारा basket का border है इसको भी हमने complete कर लिया अब जो हमें sharing करनी है basket की उसमें भी हम same process करेंगे एक side से dark और दूसी side से light हमें basket को बहुत ज़दा dark नहीं बनाना है तो मिलकुल medium सी shading करनी है और उसके बाद जो design है उसको थोड़ा सा dark बनाना है ताकि वो highlight हो तो यहाँ पर आप इस बात का ध्यान दखिएगा और जितनी भी आप lines draw कर रहे हैं उनका ध्यान दखिएगा कि वो कहीं से भी break होती भी ना दिखिए तो equal line draw करनी है कहीं से crack नहीं होनी चाहिए टेरी मेरी नहीं होनी चाहिए उससे कह वो finishing नहीं आती है इनी चोटी चोटी बातों का आपको ध्यान रखना है इसी से हमारी drawing बहुत साथ attractive हो जाती है neat and tidy दिखाई देती है बहुत सुन्दर लगती है तो अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो please like बटन को प्रेस कर दीजिए वीडियो को अपने सभी friends के साथ share कीजिए और अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो come on guys जल्दी से सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर लिजिए और notification bell बटन को प्रेस करके all पर भी click कर लिजिए इस तरह का useful content आपको मेरे चैनल पर मिलता ही रहेगा और अगर आप चाहते हैं किसी particular topic पर में आपके लिए वीडियो बनाओ तो please comment box में जरूर mention कीजिएगा thank you so very much for watching my video मिलती हूँ आपसे next video में तब तक के लिए बाइबाइ take care